Hello friends, this is Mrinal, welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपको स्वागत है। अभी जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे जो टोकन है जो है Mama Inu, ये टोकन के बारे में आज हम डिटेल्स में बात करने वाले हैं, क्योंकि जो टोकन है ये बहुत नया है और ये अभी अभी मार्केट में आया हुआ है और बहुत सारे लोगों का कुछ क्यूरियोसिटी है कि जो टोकन है ये टोकन में हम इन्वेस्ट करें या ना करें, क्योंकि हमसे डोज कॉइन छूट गया है, Shiba Inu छूट गया है, तो हम ये अपॉर्चुनिटी को तो गवा तो नहीं दे रहे ना। तो उसी के रिगार्डिंग आज हम बात करेंगे कि ये टोकन जो है ना इसके डिटेल्स में थोड़ा सा एनालिसिस करेंगे, ठीक है ना। चलिए मेरे वीडियो के साथ बने रहिए, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरा डिस्क्लेमर है कि जो वीडियो है this is only for the educational purpose. Okay, चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी Mama Inu के टोकन के बारे में बात करने से पहले आज थोड़ा सा मार्केट का थोड़ा सा जायज़ा लेते हैं कि मार्केट जो अभी है ना, ये मार्केट आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे, यानी कोई मूवमेंट नहीं है। मूवमेंट नहीं बोलते पॉजिटिव मूवमेंट कुछ नहीं दिख रहा हमको, बस नेगेटिव नेगेटिव देख, क्योंकि B T C eleven percent down है, Ethereum twelve point six seven percent down है, B N B also down, Solana down दिखा रहा है। तो मार्केट जो हाल है ना अभी भी डाउन दिखा रहा है। तो मार्केट में अभी एंट्री लेने से पहले थोड़ा सा खुद को संभालिए, क्योंकि मार्केट अभी इतना अच्छा मूव देने के लिए मूड में नहीं है, थोड़ा सा वेट करिए, ठीक है ना। मैं आपको गाइड करूंगा ना, नहीं तो आगे जाके कब है अपॉर्चुनिटी एंट्री लेने के लिए, क्या है, ठीक है ना। अभी थोड़ा सा रुकिए, अभी मार्केट में एंट्री मत लीजिए, तो टाइम वेस्ट मत करिए। हम आगे चलते हैं अपना सबसे अच्छी टोकन Mama Inu token, जो टोकन के लिए कम्युनिटी थोड़ा सा एग्रेसिव होकर मार्केटिंग कर रहा है, साथ में लोगों के अंदर एक्सेप्टेंसी जो है ना वो बढ़ रहा है, क्योंकि मार्केट में ये आया हुआ कितना दिन हुआ है वो हम चेक करेंगे। देखिए Mama Inu token, Mama Inu token का जो वेबसाइट है mama inu dot O R G, ये टोकन कब से आया हुआ है तो उसके लिए हम एक वेबसाइट है जहाँ पे मैं डोमेन को चेक करता, आपको देखा होगा मेरा प्रीवियस वीडियो का आप चेक किया होगा, तो मेरा थोड़ा सा चेक करने का जरिया जो है ना वो अलग है। यहाँ पे मैं mama inu dot O R G करके सर्च करता हूँ। देखिए ये जो टोकन अभी डी एन एस ओपन हो चुका है, उसका डेटाबेस वगैरह। यहाँ पे क्या बोल रहा है, रजिस्टर्ड ऑन एट्थ मई 2022, और वो अपडेटेड कब हुआ, एट्थ जून को हुआ अपडेटेड। यानी ये मई महीने में उन्होंने डोमेन खरीदा और जून महीने में उन्होंने होस्टिंग किया, तो आठ आज है उन्नीस तारीख, यानी ये करीब करीब ग्यारह दिन ही हुआ, यानी दस दिन ही हुआ, ऐसे पकड़ लो टेन डेज हुआ है भाई। एक्सपायरी कब होने वाला है, यानी उन्होंने डोमेन को एक साल के लिए खरीद के रखा है अभी अभी के लिए, आगे जाके उसको एक्सपेंडेबल भी कर सकते हैं, उसको एक्सटेंड भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो एक्सपायरी डेट जो है ना वो अभी नॉर्मली एक साल दिखा रहा है, आज जो डेटा देख रहा है। और ये कहाँ का है दिख रहा है, ये कंपनी दिख रहा है यूएस का, ठीक है ना। उन्होंने सारे के सारे एड्रेस को प्राइवेसी मोड पर रखा है। और ये स्टेट कौन सा है, एम ए मैसाचुसेट्स है, ठीक है ना। चलिए ठीक है, यूएस का कंपनी है जहाँ तक हमको दिख रहा है। ये देखिए अभी आ, ये वेबसाइट क्या बोल रहा है, ये ओनरशिप रिनाउंस्ड, ठीक है ना। इसका ओनरशिप को रिनाउंस कर दिया गया, यानी क्या है, ओनरशिप जो था उसका जो ओनर थे उन्होंने टोकन क्रिएट करने के बाद में अपनी ओनरशिप को छोड़ दिया, ठीक है ना। यानी कोई क्रिएटर अभी है ही नहीं, बचा ही नहीं, उनके पास कुछ भी फ्री का टोकन है ही नहीं अभी, चलेगा। लिक्विडिटी लॉक करके रखा है, यानी लिक्विडिटी पूल मतलब क्या होता है, कोई एक्सचेंज होता है ना, एक्सचेंज में क्या करते हैं वो अपना लिक्विडिटी को डालते हैं पूल में, तब जाके आप सेलिंग कर सकते हो। जैसे आप सेल करोगे तो आपको उसके बदले जो बीएनबी या फिर जो भी पैनकेक आपका जो केक टोकन जो भी मिलता है आपको, वो उसके बदले आपको मिलने वाला है। आप सेल करोगे तो उसके बदले जो आपको यूएसडीटी या फिर बीएनबी जो रिटर्न मिलने वाला है वो लिक्विडिटी से आता है आपको, ठीक है ना। अगर लिक्विडिटी को निकाल लेंगे तो आप सेल भी करोगे ना, सेल भी नहीं होगा आपका पैसा, ठीक है। तो लिक्विडिटी जरूरी है वहां पे। सिक्योरिटी क्या है, टोकन स्नाइपर बोल रहा है इसका जो सिक्योरिटी है ना हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड है, यानी वो बहुत अच्छी चीज है। देखिए टोकन स्नाइपर के बाद में हम देख लेंगे, no risk of rug pull, क्योंकि क्या है लिक्विडिटी को लॉक करके रखा है, ओनरशिप तो नहीं है, तो फ्री का टोकन तो है ही नहीं उनके पास, तो, तो बेच के निकालेंगे कैसे, ठीक है ना। तो उसके लिए रग पुल का काम है ही नहीं, सही में नहीं है। लेकिन ये जो सारे वो बातें बोल रहे हैं, ये सारे बातें को हम खुद चेक करेंगे, तब जाके हमको लगेगा कि चलो सही है, जो बोल रहे हो सही है, ठीक है ना। मेरे वीडियो के साथ बने रहिए, मैं आपको पूरा का पूरा आपको गाइड करूंगा कि कैसे आप खुद उसको चेक चीज को चेक कर सकते हैं, ठीक है ना। अभी ये टेलीग्राम बना लिया, ट्विटर हैंडल तो उनका है भाई, उन्होंने एक मिनट ट्विटर क्या क्या कहता है, ट्विटर देखिए अभी ट्विटर हैंडल में हम जाए तो ट्विटर में उनका फॉलोअर्स अभी देखिए दस दिन के अंदर अंदर फिफ्टीन थाउजेंड फॉलोअर्स हो चुका है, यानी बहुत अच्छी एग्रेसिव मार्केटिंग हो रहा है। साथ में उसका देखिए ये इनू जो है ना, इनू वर्ड की वजह से लोगों के अंदर हाइप है। जैसे कि शिबा इनू आया था, शिबा इनू ने क्या उसको रिप्रेजेंट किया था कि the killer of Doge, the Doge killer. अभी ये क्या बोल रहा है, this is the mother of Inu family, ठीक है ना। मीन देखिए यहाँ पे मीनू यानी mother of Inu, Mama Inu is a new meme coin with bullish name Inu. If you are looking for BSC token, the Inu name is popular, right, ठीक है। It can be consider the mother of all Inu, ठीक है ना। ये उन्होंने ऐसा एक स्लोगन दे के रखा है कि जो इनू ये टोकन है ये मदर ऑफ ऑल इनूज है, तो जितने सारे इनू टोकन है उसके बाप है, सॉरी उसके मम्मी है वो, यानी इससे शुरुआत हुई इसके सारे के सारे इनू, ऐसा समझ के चलो।
अच्छी चीज़ है, उन्होंने अच्छी मार्केटिंग का स्लोगन दिया। जो क्या ना आजकल जो भी एडवर्टाइजमेंट देखा होगा आपने, तो एडवर्टाइजमेंट में देखिए कुछ कुछ वर्ड होता है, जैसे कि मैं अभी एडवर्टाइज का नाम नहीं लूंगा क्योंकि कुछ कुछ एडवर्टाइज ऐसा जैसे कि उसका स्लोगन है ना अपने कानों में, अपने सर में, अपने दिमाग में गूंजता रहता है। तो वैसे ही उन्होंने एक तरह का स्लोगन को उन्होंने क्रिएट किया है जो स्लोगन को अपने दिल में चुभता है। तो ये इसलिए ये मार्केटिंग बहुत जल्दी हो जाएगा, ठीक है ना, मुझे लगता है जहाँ तक। यहाँ पे क्या बोला, community driven project with very strong hill army. उनकी जो आर्मी है यानी जो उनका कम्युनिटी है बहुत स्ट्रांग है एंड बहुत डेडिकेटेड है, ठीक है ना, और कॉन्फिडेंस है उनके अंदर सारे के सारे जो कम्युनिटी है। We are always trying to repurchase the token at a low price because ownership has been. देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, ओनरशिप तो कोई है नहीं, इसका मतलब क्रिएटर के पास कुछ की कुछ भी फ्री का टोकन नहीं है, तो अभी किसी के पास टोकन नहीं है। इसका मतलब क्या है, उन, वो खुद जब मार्केट डाउन जाएगा वो खुद उस टोकन को पैनकेक सबसे खरीदेंगे। बहुत अच्छी चीज़ है उनके पास। इसका मतलब क्या है ना, उसके पास फ्री का माल नहीं रहेगा, तो फ्री का माल जैसे नहीं रहेगा ना तो वो कभी भी नहीं बेचेंगे। जब मार्केट बहुत ऊपर जाए, जैसे वेल का काम क्या क्या रहता है, वेल क्या करते हैं, नीचे जाते हैं, नीचे खरीदता है, और जब ऊपर बहुत ऊपर जाता है तब वेल बेचता है, ठीक है ना। तो इसको पकड़िए, ये अभी वेल बन चुके हैं, ये बड़े से वेल बन चुके हैं वो, ठीक है ना। तो आपका एक तरह का रिस्क ऐसा है कि ये कभी भी बेच के निकलेंगे नहीं, ये एक वेल्स है, तो जब उनका अच्छी खासी प्रॉफिट नहीं मिलता तब तो ये निकलेंगे नहीं, ठीक है ना। लेकिन उनके पास कितना अमाउंट ऑफ टोकन है ये चेक करना पड़ेगा हमको। Okay, as a large marketing wallet will consider percentage of tokens of marketing. वो मार्केटिंग के लिए उस टोकन को यूज भी करेंगे, जो जो खरीदारी करके जो बेचेंगे कुछ कुछ वो मार्केटिंग के लिए यूज करेंगे, ठीक है ना। ओके, टोकनॉमिक्स तो है उनका अलग से। अभी क्या बोला उन्होंने, liquidity locked in deep lock, जो लिक्विडिटी उनका है ना वो डीप लॉकर पे लॉक करके रखा है, ठीक है ना। अभी उनका रोड मैप क्या कहता है, रोड मैप में देखेंगे तो अभी रोड मैप कुछ इतना इतना मुझे एग्रेसिव नहीं दिख रहा है रोड रोड मैप पे जो लिखा है, जैसे कि वेबसाइट लॉन्च करेंगे, वेबसाइट लॉन्च तो हो गया, वेबसाइट लॉन्च हो गया तो इसका मतलब क्या है, कुछ नहीं, वेबसाइट की वजह से कुछ नहीं। 500 होल्डर्स है, करने वाले हैं, डिजिटल ट्रेडिंग ट्रेंडिंग करेंगे, 1000 टेलीग्राम ग्रुप बनाएंगे, ठीक है, ये नॉर्मल चीज़ है। टेलीग्राम अभी का two two thousand Telegram members, one thousand holders. चले ये देखिए, coin market cap and CMC में वो लिस्टिंग करने जा रहे हैं, ये इनका एक टारगेट है। इनका मेन टारगेट ये होने वाला है पहले कि कॉइन मार्केट कैप पे उनका लिस्ट हो जाए, ठीक है ना। कॉइन मार्केट कैप से लिस्ट जब से होता है ना तो हमको वॉल्यूम पता चलता है अच्छे से, अच्छे खासा वॉल्यूम क्या हो रहा है उसके एक्चुअल में उसके लोग कैसे खरीद रहे हैं। और साथ ही साथ वो अगर कुछ दो तीन नॉर्मली अगर कोई अच्छा खासा कोई अगर सेंट्रल एक्सचेंज पे लिस्ट हो जाता है तो हमको वॉल्यूम पता चलेगा। जैसे वॉल्यूम पता चलेगा ना तो हमको समझ में आएगा कि लोगों के अंदर इंटरेस्ट क्या है, उसकी प्राइस बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, उस जगह पे हम ट्रेड ले सकते कि नहीं। तो थोड़ा सा जो डेटा है ना वो हमको एक्चुअल आने लगेगा, ठीक है ना।
तो चलिए अभी हम जाते हैं टोकन स्नाइपर के जो वेबसाइट है वो उसने वेरीफाई करके बता रहा है कि ये जो टोकन है ये 100 आउट ऑफ 100 सिक्योर है, ठीक है ना। जैसे कि आप देखा होगा जो सर्टिक ऑडिट होता है वैसे ये टोकन स्नाइपर क्या करता है ना, ये ऑटो बॉट लगा के ऑडिट करता है, ठीक है ना। ये एक, ये भी एक तरह का वेबसाइट है जहाँ पे ये जो टोकन स्नाइपर है ना ये ऑटोमेटेड जाके खुद ऑडिट करता है। यहाँ पे, यहाँ पे मेंशन होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है ना। अभी देखिए ये क्या बोल रहा है, अभी यहाँ पे क्या मेंशन किया उन्होंने, स्वैप एनालिसिस उन्होंने करके देखा कि token is sellable, token sellable हो रहा है यानी बेच पा रहे हो आप, not a honeypot at this time. Honeypot मतलब क्या होता है, ऐसे जो चीज होता है वहां पे थोड़ा सा गुमराह करते हैं आपको, आप कुछ खरीद, अब आप कुछ बेचने जाओगे ना तो आप सॉरी आप कुछ खरीदने जाओगे ना तो आप क्या दोगे, बीएनबी दोगे पैनकेक स्वैप में जाके, तो बीएनबी जैसे ट्रांसफर करोगे तो बीएनबी तो आपके वॉलेट से कट जाएगा, लेकिन बदले में आपको Mama Inu Token नहीं मिलेगा, तो उसको बोलते हैं हनी पॉट। तो ये बोल रहा है कि हनी पॉट नहीं है, वो, वो अच्छी तरह से सेलेबल हो रहा है, साथ में बाइंग सेलिंग सब कुछ अच्छे से चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं। ओके, स्वैप को उन्होंने चेक करके देख लिया है। बाय, इसलिए यहाँ पे टिक मार्क हुआ है ना, ये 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 पास हो चुका है। Buy fee is less than ten percent, दस टक्का से नीचे उनका आ, फीस है, राइट, दस टक्का से नीचे उनका फीस है, ग्रेट, अच्छी चीज है। सेल फीस भी सिक्स परसेंट है, सेवन परसेंट उनका, थोड़ा सेल करने जाओगे थोड़ा सा ज्यादा लेंगे वो, ठीक है ना। देखिए ये जो सारे फीस है ना, ये सारे फीस जो लेते हैं ना, ये फीस उनके पास में जाता है और ये फीस को वो खुद ही फिर से मार्केटिंग के लिए यूज करते हैं, ठीक है ना, इसलिए उनको फीस देना पड़ता है, ठीक है ना। वेरीफाइड कॉन्ट्रैक्ट सोर्स, सोर्स को उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस को उन्होंने वेरीफाई किया है। ओनरशिप रिनाउंस, ओनरशिप का हमने पढ़ा कि जो उसका ओनरशिप है वो उन्होंने छोड़ के चले गए, यानी वो ओनरशिप कोई है ही नहीं अभी। क्रिएटर नॉट ऑथराइज्ड, अभी क्रिएटर बचा ही नहीं अभी। Creator authorise not authorise for special permission, creator के पास कुछ भी ऑथराइज परमिशन नहीं है कि कुछ डिसीजन ले सकते हैं, तो बहुत बढ़िया चीज है अभी, ठीक है ना। ये अभी प्योरली डिसेंट्रलाइज्ड टोकन बन चुका है, ऐसा मतलब समझिए, ठीक है ना। लेकिन एक मिनट रुकिए, पढ़ने दीजिए सब कुछ। Hold analysis, creator wallet contains less than five percent of circulating supply, creator के पास में पांच टक्का से कम टोकन बचा है, ये पास हो चुका है। सही में क्रिएटर के पास में कुछ बचा ही नहीं, क्रिएटर तो है ही नहीं, तो इसलिए उन्होंने बोला कि क्रिएटर के पास में जीरो परसेंटेज टोकन है, तो ये इसलिए ये जो लाइन को उसने पास कर दिया उन्होंने, बहुत बढ़िया चीज है। साथ ही साथ और एक चीज बता रहे हैं यहाँ पे, all other holders possesses less than five percent of circulating token supply, यानी कोई एक तो होल्डर है जिसके पास में पांच टक्का से भी ज्यादा टोकन बचा हुआ है। इसके लिए मतलब क्या है, कोई एक मार्केट, कोई तो बंदा है जिसके पास पाँच टका से ज़्यादा अगर टोकन रहा तो वो वेल बन चुका था, वो वेल बन जाता है, तो वो कभी भी मार्केट को हिला के रख सकता है, ठीक है ना। इसलिए यहाँ पे ये क्रॉस मार्क कर दिया उन्होंने, बोला कि ये थोड़ा सा कॉस्टियस है यहाँ पे, इसलिए उनका जो टोकन था ना, ये जो टोकन वहाँ पे उन्होंने मेंशन किया था ना मामा इनू में, देखिए hundred out of ten, sorry hundred out of hundred जो दिखाया था, मेंशन किया था टोकन स्नाइपर ने, तो शायद उस टाइम पे उनके पास पाँच टका था नहीं, अभी क्या पाँच टका से ऊपर हो चुका है, तो इसके लिए टोकन स्नाइपर ने फिर से ऑडिट करके बता दिया कि भाई ये एट्टी, एट्टी आउट ऑफ टेन है। यहाँ पे देखिए एट्टी आउट ऑफ टेन उन्होंने मेंशन किया है, देखिए ना, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा डर की, डर की बात है, चलो ठीक है, थोड़ा सा हम एनालिसिस करते हैं क्या उस जैसे का होता है। ये वेल है, वेल के पास पाँच टका अगर टोकन रहा तो वो मार्केट को हिला कर रख सकते हैं, मानता हूँ मैं, लेकिन वो कब बेचेंगे, जब तक कि मार्केट बहुत ऊपर तक नहीं जाता है, ठीक है ना, क्योंकि वो पैसा उनका हार्ड एंड मनी लगा के रखेंगे तो तब बेचेंगे ना। एडिक्वेट करंट लिक्विडिटी, लिक्विडिटी उनको लिक्विडिटी पूल में लॉक करके रखा है उन्होंने ten point one one billion, okay, at least ninety five percent liquidity burn और लॉक्ड नाइनटी नाइन फोर परसेंट, यानी क्या, क्या बोल रहे हो वो, टोटल 99.45% जो टोकन है ना उन्होंने लॉक प्लस बर्न करके रखा है, उसी के अंदर बर्न किया है सात टका और बाकी जो अमाउंट है 95%, ठीक है ना, उन्होंने लॉक करके रखा है लिक्विडिटी पूल में, ओके। वो, वो जो बोला ना यहाँ पे उन्होंने लॉक करके रखा है, ये देखिए ये liquidity locked in deep lock right dot I O पे, ठीक है ना। तो चेक करेंगे हम जाके लॉक सही में किया है कि नहीं। तो देखिए 99.45% जो है ना अभी के हिसाब से देखा जाए तो लॉक है या फिर बर्न हो चुका है, बर्न सात टका और बाकी का 95% लॉक है, यानी कि अभी भी ओपन कर सकते हैं, लेकिन कब तक ओपन लॉक है भाई, उन्होंने बोला है ninety two point three one percent in deep lock until ten July twenty two thousand twenty two, यानी देखिए आज है 19 जून, तो 10 जुलाई ने करीब करीब अभी 21 दिन बाकी है, 21 दिन तक के लिए डीप लॉकर में उनका 92.31% जो है टोकन वो लॉक है, ठीक है ना। तो 10 तारीख के बाद हो सकता है कि उस लॉक को हटा सकते हैं, तो लिक्विडिटी को लॉक को हटा के वो टोकन को निकाल सकते हैं। लेकिन उन्होंने यहाँ पे क्या मेंशन किया, एक minute, liquidity locked in deep lock IO at least one month, okay, 92.31% and will be extended. अगर मार्केट को लगा, अगर कम्युनिटी को पसंद आया, अगर उनको कुछ लगा कि उसको एक्सटेंड करना है तो लिक्विडिटी को लॉक करके जो रखे हैं उसको एक्सटेंड भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो अभी क्रिएटर वॉलेट में कंटेंट्स लेस देन 5%, ठीक है ना, क्रिएटर के पास तो कुछ पैसा बचा है नहीं, तो अभी ये इस, इस लाइन क्रॉस, इस लाइन को हमने, इस लाइन को टोकन स्नाइपर ने पास कर दिया है। तो अभी देखिए 92.31% लॉक एंड 7% बर्न, तो टोटल कितना हुआ 99.45% अभी टोटल मार्केट में सही समझो है ही नहीं, लेकिन बाकी मात्र कितना पॉइंट जीरो Five point zero point five five percent जो है ना अभी मार्केट में सप्लाई में है, इसीलिए मार्केट में जो है ना सप्लाई बहुत कम है। अगर डिमांड बढ़ेगा तो मार्केट अप जा सकता है, लेकिन कब तक? 10 जुलाई 2022 तक, दस जुलाई दस, दस जुलाई 2022 के बाद हो सकता है कि मार्केट से वो लॉकर को हटाए और लिक्विडिटी को लॉक जो करके रखें वो निकालेंगे, तो मार्केट को हिला भी सकते हैं क्योंकि सप्लाई बढ़ जाएगा। तो अगर आपको एंट्री करना है ना, अभी थोड़ा सा रुकिए, ठीक है ना। अभी थोड़ा सा हम चार्ट को देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए उन्होंने अपना चार्ट मेंशन करके रखा है यहाँ पे चार्ट को। पुकॉन के चार्ट में आ गया मैं यहाँ पे, इसको मैं वन डे का लगाता हूँ। देखिए ये क्या हो गया अभी, ये यहाँ पे शुरू हुआ था और ये दो हफ दो डे में, टू डेज के अंदर अंदर उसने बाप रे बाप बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट दिया लोगों को। लेकिन उसके बाद लोगों ने उसका बेचना शुरू किया और बेचते बेचते गए, ठीक है ना। तो जैसे बेचेंगे तो अभी देखिए, अभी ये कल का जो कैंडल था नहीं खत्म हो चुका, आज का कैंडल अभी ग्रीन पे दिख, दिख तो रहा है, लेकिन मुझे जहाँ तक लग रहा है कि यहाँ पे थोड़ा सा अगर कंसोलिडेट हुआ तो मार्केट फिर से थोड़ा सा जाने के बाद ऊपर जाएगा, लेकिन फिर से लोग बेचेंगे। 10 जुलाई 2020-22 तक ना ये ऐसे रहेगा, ये अप नहीं जाएगा। अगर भी गया ना तो 10 जुलाई से पहले थोड़ा सा डाउन आएगा, क्योंकि लोगों को लग, डर लगेगा कि शायद लिक्विडिटी पूल से लिक्विडिटी को, सॉरी जो लॉक करके रखा है वो शायद वो उसको लॉक को हटा दे। तो एटलीस्ट अगर आपका एंट्री करना है ना तो प्लीज़ रुकिए, 10 जुलाई तक थोड़ा सा रुक जाइए, मार्केट में न्यूज आने दीजिए उनका क्या डिसीजन ले रहे हैं। अगर लॉक को फिर से वो एक्सटेंड करने वाले हैं तो बहुत बढ़िया है। मुझे, मुझे तो ये टोकन अभी तक बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन फिर भी हमको तो चेक करना पड़ेगा कि एक्चुअली में उसका क्या क्या है। देखिए ये है पैनकेक स्वैप का वी टू। कोई भी नया टोकन आता है ना तो वो पैनकेक स्वैप में आपको पता होगा वी टू और वी वन, पहले वी वन था, वी टू हो चुके हैं वर्जन टू, तो उसमें वो लिक्विडिटी पूल को क्रिएट करते हैं और वहाँ पे वो अपना टोकन को लॉन्च करते हैं। तो अभी वी टू के पैनकेक स्वैप में वहाँ पे देखिए होल्डर्स, यानी लिक्विडिटी पूल में जो उन्होंने रखा है ना, वो लिक्विडिटी पूल में एक्चुअल में कितना है। देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, यहाँ पे उन्होंने 92.78% उन्होंने बोला है कि लिक्विडिटी पूल में हमने उसको लॉक करके रखा है, ठीक है ना। ये है लिक्विडिटी पूल में लॉक करके रखा है। ये कौन सा एड्रेस है? डेड एड्रेस जो बर्न कर दिया है, 7.13% बर्न कर दिया है। और ये कौन सी एड्रेस है? ये एक एड्रेस है जहाँ पे कि ये भी कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस जो आप बोलो ना, जो 6% जो फीस लग रहा है, ये सारे इधर ही आके रहता है, ये सारी चीजें, ठीक है ना। 6% फीस सेलिंग एंड बाइंग जो हो रहा है ये सारे यहाँ पे ट्रांसफर होकर इधर आ रहा है, ओके। और यहाँ पे कुछ है नहीं। और ये नल एड्रेस, नल एड्रेस मतलब क्या है, ये एड्रेस पे क्रिएटर का एड्रेस है। जब ये टोकन जब बना था ना तो इस यहाँ से बना था, तो उसके बाद में यहाँ पे कुछ टोकन बचा ही नहीं है। एक्चुअली में जो बोल रहे थे वो सही बोल रहे, ठीक है ना। लेकिन ये पैसा आने यहाँ पे आने के बाद उसने किया क्या, कहाँ पे भेजा, थोड़ा सा चेक कर लेते हैं सही में वो कहाँ पे भेजा। लास्ट में जाते हैं हम, देखिए ये नल एड्रेस जो था ना, इसने क्या किया, ये ये कुछ अमाउंट इस पे ट्रांसफ़र करके देख रहा था कि सही में काम कर रहा है कि नहीं। ओके, वहाँ पे उन्होंने फिर से इसको भेज दिया सम अमाउंट 3180, उसके बाद 0.39, यानी बहुत कम अमाउंट का उन्होंने। ये कौन सा लिखा है, ये देखिए यहाँ पे टोकन प्राइस नहीं दिखेगा, ये आपको दिखेगा, देखिए ये ऊपर का प्राइस देखिए, यहाँ पे क्या दिखा रहा है, यहाँ पे केक, केक भेजा है, तो ये एड्रेस को भेजा है। ये एड्रेस भाई कौन, ये पहले पहले इनको क्यों भेजा, ये एड्रेस भाई कौन है, देखते हैं इस भाई के पास कितना पड़ा है। देखिए ये भाई के पास में भी जीरो केक ही पड़ा है, यानी इसके पास भी कुछ नहीं, उसने सारे के सारे इसको भेज दिया है। ये भाई कौन है, इसके पास में थ्री केक पड़ा हुआ है, ठीक है ना। ये भाई के पास में थ्री वन एट जीरो क्वान्टिटी है, समझो थ्री वन एट जीरो केक पड़ा हुआ है, ठीक है ना, ये टोकन, ठीक है ना। थ्री एफ फोर डी ये जो है, ये देखिए थ्री एफ फोर डी, ये वाला जो एड्रेस जो हम बोले थे ना, ये यहाँ पे ninety two percent, ninety two point seven percent lock करके रखा है, यही है, ये वही, ये लॉक करके अभी रखा है उन्होंने। ओके, समझ में आ गया। अभी हम चलते हैं, तो उन्होंने जो जो बोला है वो सही से दिख रहा है मुझे। अभी चलते हैं होल्डर्स, ये देखिए मीनू होल्डर्स, यहाँ पे हम क्लिक करके देख सकते हैं कि मेनू होल्डर्स में एक्चुअल में होल्डर्स क्या है। अब देखिए वहाँ पे हमने चेक किया, ये देखिए यहाँ पे हमने चेक किया, ये नाइन्टी टू परसेंट लॉक है, सेवन परसेंट उन्होंने बर्न कर दिया और सम अमाउंट उन्होंने यहाँ पे पड़ा हुआ है। तो जो ये जो हम टोटल अमाउंट 99% समथिंग हो रहा है, 99.45%, ये इसको छोड़ने के बाद जो बाकी बचा 0.55%, वो उसी में से होल्डर कितने हैं ये यहाँ पे दिखेगा आपको, सॉरी हाँ यहाँ पे दिखेगा आपको, जो मैंने अभी क्लिक किया होल्डर्स, ठीक है ना, ये अभी होल्डर्स दिखा रहे हैं यहाँ पे। अभी इसी में से भी अभी क्या बोल रहे हैं, 51.28% जो है ना ये पैनकेक स्वैप में दिया है। तो पैनकेक स्वैप से आप खरीदारी कर रहे हो, लिक्विडिटी पूल में जो रखा है ये इतना है 51.28%। ये अमाउंट क्या है, ये देखिए भाई, ये अमाउंट 5.005 यानी पाँच टक्का से भी ऊपर है। इसलिए जो टोकन स्नाइपर है ना, वो क्या बोल रहा है कि भाई कुछ तो लोचा है यहाँ पे, यहाँ पे किसी बंदे के पास में पाँच टक्का से भी ऊपर का टोकन है, तो ये कभी भी मार्केट को हिला कर रख सकता है, राइट। तो ये थोड़ा सा डरने की बात है, लेकिन हम चलो चेक करते हैं कि इसके पास फ्री का टोकन तो नहीं है ना। तो चेक करके हम क्या बहुत देख रहे हैं कि भाई के पास पाँच टक्का तो टोकन है टोटल सप्लाई में से। देखिए टोटल सप्लाई में से ninety nine percent, ninety nine, nine point five four five percent जो है ना वो ऑलरेडी दूसरी जगह पे पड़ा है, यानी लॉक है और कुछ अमाउंट बंद हो चुका है। बाकी बचा zero point zero point five five percent token, उसी में से उसके पास पाँच टका है, तो बहुत ही नेग्लिजिबल टोकन हो गया ना भाई। तो इसीलिए अभी जब तक ये लिक्विडिटी पूल को हटाते नहीं है तो एक चीज बचेगा कि ये उतने ही अमाउंट को वो लेके खेलेंगे, ठीक है ना। अगर लिक्विडिटी पूल को हटाते हैं, वहाँ पे लिक्विडिटी जो लॉक करके रखा है वो अगर उसको हटा देते हैं तो उसके पास में टोकन मार्केट में आ जाएगा, तो शायद हो सकता है ये फिर से और टोकन खरीदे, तो पाँच टका से जो जो टोटल अमाउंट है ना वो बढ़ेगा, उस हिसाब से उसका जो टोकन का जो परसेंटेज है ना पाँच टका वो भी घट जाएगा। अगर लिक्विडिटी पूल, अगर वो मार्केट में बहुत सा टोकन आ जाता है तो उसके हिसाब से उसका परसेंटेज बहुत कम दिखेगा, राइट। तो इतना डरने की बात है ही नहीं इसमें। लेकिन इसके पास में टोकन सही में फ्री तो नहीं, मैं नहीं नहीं भाई, छः दिन पहले उसने पैन के हिसाब से खरीदा है, ठीक है ना। ऐसे देखो छः दिन इक्कीस, छः दिन इक्कीस घंटा, छः दिन बीस घंटा, यानी वो लगातार छः दिन पहले वो खरीदना शुरू किया। क्यों? उसने खुद बोला है, यहाँ पे उन्होंने मेंशन किया था ना कि जब तक मार्केट में टोकन के प्राइस घटता जाएगा, क्योंकि रिनाउंस है ओनर जो है ना यहाँ पे, we are always trying to repurchase the token at low price. जब तक प्राइस थोड़ा सा लो, लो जाएगा ना, हम तो उसको खुद खरीद लेंगे, बिकॉज ओनरशिप कोई है ही नहीं, तो हम खरीद सकते हैं ना, राइट। तो वो भी एक तरह का कस्टमर बन चुके हैं यहाँ पे, समझिए, ठीक है ना। तो इसलिए उन्होंने मेंशन किया यहाँ पे। चलो अच्छी बात है, उनके पास जो टोकन है वो फ्री का टोकन नहीं, फ्री का माल नहीं है, तो ये कभी भी नहीं बेचेंगे, तो कोई टेंशन, कोई कोई टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। अगर आपको एंट्री लेना, मेरा तो एक सुझाव है, अगर आपको एंट्री लेना है तो कर सकते हैं, क्योंकि जो टोकन है ना बहुत अच्छा दिख रहा है मुझे, यानी उसमें कुछ रगपुल का कुछ है ये नहीं है, यानी ये फुली डिसेंट्रलाइज टोकन जैसा मुझे दिख रहा है। और साथ ही साथ उसके पास जो पाँच टका दिख रहा है ये एक्चुअल में बहुत कम परसेंटेज है actual compare to total tokens. अगर दस तारीख को लिक्विडिटी पूल से लॉक को हटा सकते, हटा देते हैं तो मार्केट में टोकन बहुत सप्लाई बढ़ जाएगा, तो उसी टाइम पे मार्केट का जो प्राइस है थोड़ा सा डाउन जा सकता है, तो उसी बीच में आप एंट्री ले लो। अभी अगर एंट्री ले लें थोड़ा सा रुकिए, क्योंकि अभी मार्केट शायद दस तारीख को लिक्विडिटी पूल को हटाए ना हटाए, अगर नहीं हटा रहे हैं तो एक्सटेंड कर रहे हैं तो ट्रेड लो, लेकिन बाद में निकल जाओ, क्योंकि हो सकता है कि जब वो उसको हटा हटाएंगे तो मार्केट डाउन जाएगा। तो सुझाव को समझ लिए ना, चलो ठीक है, थैंक यू सो मच मेरे वीडियो को आप अभी तक वॉच कर रहे हो। आ, मैं आपकी जितने सारे कमेंट सेक्शन पे कमेंट्स देते हो सब मैं पढ़ता हूँ। जो भी आपको सुझाव हो, जो भी आपको कुछ क्यूरी हो डालिए, मैं खुद ही उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करूँगा। मैं आपको गाइड करने के लिए आया हूँ, आपको मैं नॉलेज शेयर करने आया हूँ। मैं ऐसे नहीं कि कुछ भी टोकन्स के बारे में बताऊँगा और कुछ भी बोलूँगा कि आप ले लो, ये ले लो, ये आप बन जाओगे, नहीं। मेरा काम है आपको नॉलेज शेयर करना। This video is only for educational purpose, मैं आपकी फाइनेंस एडवाइजर नहीं हूँ, ठीक है ना। अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो आपकी खुद की रिसर्च खुद करिए, खुद नॉलेज लीजिए, ठीक है ना, उसके बाद जाके इन्वेस्टमेंट करिए, ठीक है ना। चलिए, आपका ना ख्याल रखिए, take care, thank you so much.